हेलो गाइस, pushpa ki rasoi में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लेके आए हैं अंडा की बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही जल्दी बन जाने वाली सब्जी। तो सबसे पहले हम लेंगे अंडे। ये अंडे मैंने बॉयल किए हुए लिए हैं। आप चाहें तो इसको घर पे बॉयल कर सकते हैं, चाहे मार्केट से बॉयल किए हुए ला सकते हैं। इसको उबालने में भी बहुत आसान है, धीमी आंच में आप रख देंगे तो ये उबाल के तैयार हो जाते हैं। तो मैंने इसकी रेसिपी का वीडियो बनाया नहीं है, कभी जब और बनाऊंगी तो बना के डाल दूंगी। तो अब देखिए, सबसे पहले हमको अंडे को छील लेना है और इस तरह से आपको सामग्री लेना है। ये मैंने दो गठिया प्याज की ली हुई हैं सौ ग्राम के करीब, और कुछ मैंने लिए हरी मिर्च। तो आप इस तरह से, जैसे कि मेरे वीडियो में आप देख पा रहे होंगे, मैंने प्याज को थोड़ा सा काट लिया है। मैंने बहुत ज़्यादा छोटे पीस नहीं किए हैं, अभी मैं दिखाऊंगी आगे वीडियो में, बने रहिए आप। तो मैंने कुछ हरी मिर्च ली है स्वाद के अनुसार, और थोड़ा सा लेंगे हम अदरक, थोड़ा सा लेंगे हम लहसुन। तो ये देखिए, मैंने कुछ लहसुन की कलियां ली हैं जो छील ली हैं। और अब हम लेंगे दो टमाटर। दो प्याज ली थी तो मैंने छोटे-छोटे दो टमाटर लिए हैं। इस तरह से आप इनको बीच से कुछ कट कर लेंगे, ज़्यादा छोटे पीस नहीं करना है, अभी मैं बताऊंगी इसके लिए। तो आप इस तरह से मटर को भी छील करके उसके दाने तैयार कर लेंगे। तो मैंने एक कटोरी करीब मटर के दाने लिए हैं जो सौ ग्राम के करीब हैं। और ये देखिए, मैंने बताया भी है कि मैं दो टमाटर लिए हैं। तो ये देखिए, मटर छील लिया है मैंने। और ये मैंने लिए हैं अंडे जो छील के तैयार कर लिए हैं। ये मेरी ग्रेवी के लिए सामग्री है। और ये हैं कुछ मसाले। और ये देखिए, मैंने ज़रा सा ही ऑयल डाला हुआ है। आज मैं बहुत कम तेल में और बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बना के दिखाऊंगी। तो सबसे पहले आपको क्या करना, तेल को थोड़ा सा हरा हल्का गर्म करना है और इसमें डाल देंगे हम अंडे। तो आप एक चीज़ का ध्यान रखें, जब भी आप अंडों को फ्राई करें तो गैस को धीमा कर लें, क्योंकि अंडे फटते हैं, ये कभी-कभार बहुत तेज़ से फट जाते हैं तो थोड़ा जलने का भी डर रहता है। तो आप जब भी बनाएं थोड़ा सावधानी बरतें, गैस को धीमा रखें। और आप चाहें तो अंडों में थोड़ा सा, अम, कांटी की मदद से आप इसमें छेद भी कर सकते हैं, पर मैंने आज छेद नहीं किए हैं, सीधे मैंने बनाया है। तो आप जब गैस को धीमे रखेंगे तो आपके अंडे ये फटेंगे नहीं। और अब आपको क्या करना, उसी तेल में सारी सामग्री को डाल देना है, जो लहसुन, प्याज, अदरक और ये हरी मिर्च, और इसी में मैंने डाल दिया मटर। अब आप क्या करेंगे कि आंच को थोड़ा स्लो करेंगे, थोड़ा सा इसको चलाएंगे और अब डाल देंगे इसमें स्वाद अनुसार हम आधी छोटी चम्मच नमक, और हम कुकर को बंद कर देंगे। इससे क्या होगा कि जो इसमें अंदर गैस बनेगी वो थोड़ा पानी भी छोड़ेगा और उसी पानी से हमारी ये सारी सामग्री गल जाएगी। तो आंच को आप स्लो रखें जब इस तरह से आप बनाएं। तो आप इसकी ग्रेवी देखना भी मैं दिखाऊंगी बाद में, बहुत ही अच्छे से बन के तैयार हो गई है। ये कम तेल में और बहुत कम समय में ये सब्जी बन के तैयार हो जाती है। तो मैंने पहले भी वीडियो में बताया कि आज मैं बहुत कम समय में आपको सब्जी बना के दिखाऊंगी। तो देखिए, मैंने गैस को धीमी कर लिया और हम दो सीटी आने तक गैस को बंद कर देंगे। तो मैं ये देखिए, अब आपको क्या करना है कि जब आपको लगे कि प्याज थोड़ी कम गली है तो आप चम्मच की मदद से इसको दबा दबा करके प्याज को चला देंगे तो प्याज टमाटर सब मिक्स हो जाएगा और मटर भी उसी में मिक्स हो जाएगा। तो अभी देख पा रहे होंगे आप कितने अच्छे से मेरी ग्रेवी ये तैयार हुई है। अब हम डाल देंगे मसाले। थोड़ा सा डाला है मैंने हल्दी और थोड़ा सा गरम मसाला और डाल दिया है स्वाद अनुसार लाल मिर्च। और इसमें आप थोड़ा सा आप मीट मसाला भी डाल सकते हैं या सब्ज़ी मसाला। और मैंने थोड़ा सा लिया है इसमें जीरा पाउडर। तो अब इस सबको हम चला देंगे। अब सब्ज़ी का आप कलर भी देख रहे होंगे कि कितना अच्छा इसका कलर भी आया है। और ये देखिए अब मसाला हमारा एकदम भूंज के तैयार हो चुका है, क्योंकि ये पिसा जो मसाला होता है तो ज़्यादा टाइम ही लगता है भूंजने में। तो अब हम डाल देंगे अंडे और जब भी आप अंडे डालें तो थोड़ा सा चला दें। और अब डाल देंगे हम पानी। आपको जैसे भी ग्रेवी पसंद हो उसी अनुसार आप, अब आपको सीटी नहीं लगाना है, बस दो बाल आने देंगे और आपकी सब्ज़ी बन के तैयार है। तो ये देखिए हमारी अंडा की सब्ज़ी सादा बन के एकदम तैयार हो चुकी।
तो आप भी बहुत कम समय में इस तरह से सब्ज़ी बना करके तैयार कर सकते हैं। चलते हैं, फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ में।